अवरात्र में जब हम अनुष्ठान करते हैं तो इस समय पांच सुष्टाइग आउस्प्रति हैं देशुद्धी, द्रविशुद्धी, भावुशुद्धी, क्रियाशुद्धी और मंत्सुद्धी यह पांच सुष्टाइग जो अनिवारे होती हैं इनका पालन करना होता है, ब्रह्मचर अव्यत का पालन के आयाता है, भूमी पर सहन के आयाता है, जो शक्ति के विशे सहादक हैं उससे भूमी पर सहन करते हैं और उपास रखते हुए शक्ति के मंत्र का अनुष्ठान करते हैं जो शाक्ता अभी शक्त सहादक है वो जो जो साधान जो रहस्ते भागते हैं वो नवचन्डी का करते हैं अपने घर में एक चोकोर वेदी का निर्बान करते हैं दो हाथ लंगी दो हाथ चोड़ी हिखात उची एक वेदी बनाका उस पर यंत्र की अच्वा पत्मा के स्थापना करके विदिवत भावकुन तरीके से पं लृक outta आर्फ करते हैं और स्कूल को माननेवाले9 में दिन अपने अनुस्ठान को सम्पूर करते हैं और जो सक्षक्ति की की जातियां अर्शी को जन आयोजिद करते हैं सुम्स्दिर हादि का बनांजिन किया जाता है और सो बार आवरतियां करने कए जको सचंदिर पहलते ह करते हैं पूर्जन के साथ ही अपने नुष्ठान को संपूर करते हैं नवरात्र में जो बोने का यह उससे इस बाद का नाया लग जाता है कि हमारा नुष्ठान कितना सफल वाग छीट जो इस वाइब घर में धंधान परिकूर रहे इसलिए जो है जो होए जाते हैं और उनके को यह काद उसमें अगर शूर्थ रंगा आ जाता है तो उसके बहरी शुब माना जाता है प्यत्री जितनी सगन होगी और जितनी हरी होगी वह अनुस्ठान करने वाले के लिए उतनी शुब मानी जाती है